नमस्कार दोस्तों, Pawan Wagh Academy में आपका स्वागत है। क्लास 10th का result कल ही लगा है और क्लास 10th के result के बाद में जो 11th की Admission Process है उसमें बहुत बड़ा डिले होने की संभावना है। रीज़न ये है कि हमारे बोर्ड ने, महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड ने तो हमारा result लगा दिया, लेकिन जो केंद्रीय बोर्ड है, जो सेंट्रल बोर्ड है, लाइक CBSE और ICSE, इन लोगों के एग्ज़ाम दो टर्म में हुई थी, तो दोनों टर्म का क्यूमुलेटिव result ही बनाएंगे और क्यूमुलेटिव result बनाने में इनको लग रहा है टाइम। तो ऐसा भी हो सकता है कि ये प्रोसेस ज़्यादा डिले हो, क्यों देखिए डायरेक्ट Admission Process start नहीं कर सकते क्योंकि जब तक इनका result नहीं आएगा तब तक अगली प्रोसेस शुरू ही नहीं होगी। तो भले ही हमारे Maharashtra board ने result लगा दिया हो, लेकिन जो एडमिशन की प्रोसेस है जब तक ये लोग result देंगे नहीं तब तक वो डिले होने वाली है। और जो मतलब अब सर ऐसा क्यों हो रहा है, इसका रीज़न ऐसा है, मैंने बताया आपको कि दो, दो टर्म में एग्जाम हुई है, फर्स्ट टर्म का result, सेकंड टर्म का result, और दोनों result का क्यूमुलेटिव result ये बनाएंगे। तो इसके लिए ये जो है इस प्रोसेस में थोड़ा टाइम लगना है, ठीक है। तो आप सभी के लिए एक छोटा सा update था। और जो एक पुरानी परीक्षा होने वाली है, जो रिपीट परीक्षा होगी, जो लोग फेल हुए उनका भी टाइम टेबल बोर्ड के साइट पे दे दिया है, जो लोग देखना चाहें। हालांकि मैं जानता हूँ मेरे सारे बच्चे पास हो गए हैं तो वो टेंशन हमें नहीं है, बट मुद्दा यही है अभी जो है, अभी का update ये है कि यार आपके Admission Process मतलब डिले होगा और कहीं ऐसा ना हो कि सितंबर तक आपका कॉलेज खुले, क्योंकि देखिए ये प्रोसेस अभी है, हम्म, अभी M S T C E T का ऑलरेडी क्लियर है कि अगस्त में होनी है, तो ये बात सितंबर तक जानी है। देखते हैं कब तक होता है, लेकिन सेकंड प्रोसेस तो स्टार्ट हो जाना चाहिए थी जल्दी से, लेकिन इन लोगों ने result दिया नहीं है। हो सकता है कि result अगर समझो 15-20 दिन में आता तो उसके बाद ही प्रोसेस शुरू होगी, लेकिन इनका डिले, और सिर्फ एक बोर्ड नहीं दोनों बोर्ड के result आना चाहिए, मतलब ICSE का भी और CBSE का भी, दोनों का आएगा तभी प्रोसेस शुरू होगी। तब तक के आप इंजॉय कीजिए, हमारे वीडियोज़ आ ही रहे हैं। बहुत जल्दी मैं आपके 11th के मैथ्स के जो है क्लासेस भी, अ, update करने की कोशिश करूँगा। और दोस्तों 11th के लिए स्पेशली जो बच्चे 11th में गए हैं और जो बच्चे 12th के हैं उन लोगों के लिए मैं एक स्पेशल क्लास स्टार्ट कर रहा हूँ अनअकैडमी पर, और वो करीब सवा ग्यारह बजे होगी सुबह, तो ट्यूसडे से शुरू होगी, उसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा। और जो हमारे, अ, प्लेटफॉर्म पर सारा कंटेंट अवेलेबल है उसको बिल्कुल पढ़ते रहिए, देखते रहिए, सीखते रहिए, सब आपके लिए है। भले ही ओल्ड कंटेंट मतलब ओल्ड वीडियोज़ है, बट गोल्ड है वो, क्योंकि ओल्ड हमेशा गोल्ड होता है, ठीक है। चलो thank you very much, bye bye and take care. और वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, क्या मैं update देते रहूँ, बिल्कुल बताते रहिएगा। Okay, thanks, bye bye and take care.